Peter Pan, that's what they call me.
हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका अपना sansCARi sumit। android auto और apple carplay जो आजकल सपोर्टेड सभी जितने भी ओ ई एम हमारे म्यूज़िक सिस्टम है उसमें आ ही रहा है, उसको लेकर मैं एक वीडियो पहले भी बना चुका हूं जिसमें मैंने android auto का पूरा सेटअप जो था वो मैंने पूरा समझाया था ए टू जेड। तो उससे कई लोगों को हेल्प मिली थी। लेकिन मेरे पास एक्चुअली एप्पल मैं आईओएस यूज़ नहीं करता, एप्पल फ़ोन नहीं था, तो मेरे पास आ, मैं उसका डेमो कर नहीं पाया। कई ऐसी इंक्वायरीज़ आ रही थी कि मैं उसका भी एक डेमो करके दिखाऊं, क्योंकि कुछ लोगों को प्रॉब्लम हो रही थी उसको चलाने में या रन करने में अपने सिस्टम पे, चाहे वो कोई सी भी गाड़ी हो। मैं यहाँ पर बेसिकली जो एग्जांपल लिया है triber का लिया है, डेमो कर रहा हूँ triber पे, लेकिन किसी भी गाड़ी में हो सबके जो यूआई होते हैं, यूज़र इंटरफेस जिसे आप स्किन कहते हैं, जो आपको दिखता है, वो अलग-अलग हो सकती हैं, लेकिन जो सबका वर्क करने का एक तरीका होता है वो सबका सेम होता है। तो कुछ मिसकंसेप्शन अभी भी बने हुए हैं लोगों में, वो यही कि मैं दूसरा फ़ोन चला रहा हूँ उसी सिस्टम में वो चल जा रहा है, लेकिन मेरा ये वाला पर्टिकुलर फ़ोन नहीं चल रहा। तो देखिए, आपका कोई भी जो हेड यूनिट होता है वो किसी भी तरह से रेस्पॉन्सिबल नहीं होता, उसका काम सिर्फ प्ले करना, एक तरह की स्क्रीन का काम वो करता है। जो पुराने भी थे हमारे, जो कंपनीज़ के आते थे सिस्टम, जो 2017-18 में जब ये मोस्ट कॉमन फीचर नहीं होता था, उनको भी अब अपडेट करना शुरू कर दिया है। इसमें किसी भी तरह का हार्डवेयर यूज़ नहीं हो रहा, ये सिर्फ एक सॉफ्टवेयर बेस्ड कैपेबिलिटी है जो कैपेबल कर देती है हमारे जितने भी सिस्टम्स हैं उनको। तो इसीलिए ये मिसकंसेप्शन आप निकाल दीजिए कि आपकी पर्टिकुलर वो गाड़ी में अगर आपका कोई पर्टिकुलर फ़ोन नहीं चल पा रहा है या कोई एरर शो कर रहा है, दैट मीन्स कि उस गाड़ी के सिस्टम में या उस फ़ोन में कोई प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम जो है वो उस फ़ोन की कुछ सेटिंग्स में हो सकते हैं जिसकी वजह से वो सिंक नहीं हो पा रहा है। अगर आपका कंपनी बोल रही है कि हाँ ये android auto या apple carplay को सपोर्ट करता है, दैट मीन्स वो करता है। अगर पहले नहीं करता था, कुछ अपडेट्स में ये बताया गया है, इम्प्रूवमेंट्स में या न्यू जो एडिशंस होते हैं उसमें बताया गया है कि ये अब सपोर्ट करने लगा है, दैट मीन्स वो करेगा। अगर आप नहीं यूज़ कर पा रहे, उसका मतलब है कि कहीं सिंकिंग में कोई प्रॉब्लम है या सपोर्ट करने में आपके फ़ोन में कुछ इशू आ रहा है। इसी को लेकर मैंने android auto जो था उसकी तो वीडियो बनाई दी थी, लेकिन मेरे पास क्वेरी आई, कुछ लोग यूज़ नहीं कर पा रहे थे, क्योंकि मैंने ये सुन रखा था apple carplay है वो बहुत ही इजी टू यूज़ होता है, ज़्यादा परमिशंस की नीड नहीं पड़ती। मैं अपने फ्रेंड के पास गया, उसके पास iPhone का एक्सएस मैक्स था, उसको जैसे ही कनेक्ट किया तुरंत ही स्क्रीन में जो iPhone थी उसकी स्क्रीन में एक परमिशन आई, वो ऑब्वियस सी बात है आएगी, उसको अलाउ करना था, अलाउ और डिनाई दो ऑप्शन थे, अलाउ कर दिया। उसके साथ ही जो हमारा हेड यूनिट थी, स्क्रीन थी, उसमें एक परमिशन आई, उसको अलाउ करा और जैसे ही दैट टाइम हमने वो टच किया, तुरंत ही हमारा नीचे जहां android auto का एक पॉपअप आता है, वैसे ही एक कॉर्नर में पॉपअप आ गया चूज़ करने के लिए, दैट मीन्स वो कनेक्ट हो चुका था। वो मैंने वीडियो बनाई, मैं स्टार्टिंग से वीडियो नहीं बना पाया क्योंकि मुझे ये था कि एक बार मैं खुद उसे चला के देखूं। मैंने चलाया, सिर्फ दो जगह टच करना पड़ा, एक बार फ़ोन में, एक बार जो हेड यूनिट थी उसमें, और उसके बाद वो चल गया। मैंने तभी वो वीडियो बनाई है जो अब मैं डालने वाला हूँ। तो मैंने अभी ये कनेक्ट कर दिया था फ़ोन, इसमें एक परमिशन आई थी और आप केबल देख ही रहे हैं यहाँ से वहाँ लगी हुई है। एक फ़ोन में परमिशन आई थी उसका अलाउ करा, स्क्रीन में परमिशन आई थी उसका अलाउ करा, और यहाँ पर ये कॉर्नर में आइकन आ गया था। इसको टच करते ही आप देखिए कोई लैग नहीं हुआ, प्रोसेस ज़्यादा नहीं हुआ, और जैसे ही टच कर रहे हैं तुरंत रेस्पॉन्स दिख रहा है हमें। इससे ज़्यादा लैगी जो फील होता है वो हमारा android auto फील होता है, लेकिन ये बिल्कुल स्मूथली रन कर रहा है। आपने देखा कितना इजीली वो कनेक्ट हो गया था और स्मूथली रन हो रहा था, किसी भी तरह का जो स्क्रीन के ट्रांजिशंस में कोई भी लैग फील नहीं हो रहा था। और ये सब कहा भी जाता है कि android auto से कम लोड जो लेता है वो apple carplay लेता है, और लैगिंग की प्रॉब्लम apple carplay में नहीं आती बिल्कुल। अगर आप ये यूज़ नहीं कर पा रहे, जैसे मेरे पास आ रही है कई क्वेरी आई हैं, लोग कह रहे हैं कि हम यूज़ नहीं कर पा रहे, एरर आ रहा है, तो देखिए आप अपना जो आईफोन है उसकी एक बार मेमोरी को थोड़ा सा खाली करिए। रैम जो है, रैम थोड़ी सी फ्री होनी चाहिए। रैम मैनेजमेंट में भी जो स्लीपिंग ऐप्स होती हैं उसमें अगर आप apple carplay को डाल देंगे तब भी वो नहीं चलेगा। एक्टिव ऐप्स में होना चाहिए। स्क्रीन ऑफ होने के बाद जब डिस्प्ले बंद हो जाता है हमारा फ़ोन का, तब वो स्लीप मोड में ना चली जाए, ये आप ध्यान रख लीजिए। इस तरह की जो सेटिंग्स हैं इन्हीं को हमें ध्यान रखना पड़ेगा। जो आपका आईओएस का वर्जन होगा उसको लेटेस्ट जो पैच होगा उस पर लाइए, अपडेट करिए, और सारी चीज़ें अप टू डेट होनी चाहिए फ़ोन में, तभी वो कोप अप कर पाएगा। आप उसको ब्लेम ना करिए क्योंकि उसका काम सिर्फ सिंक करके कनेक्ट करने का है। जो लाइटनिंग जो केबल है आपकी वो ओरिजिनल होने चाहिए। ये सारी चीज़ें अगर हैं, सारी सेटिंग्स वगैरह सूटेड हैं तो बिल्कुल चलेगा जैसे आपने इस वीडियो में देखा। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, लाइक कीजिए वीडियो को और शेयर कीजिए अपने जो भी पज़ल हो रहे हो इस प्रॉब्लम से उन फ्रेंड्स के साथ। जय हिंद।
Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely.